Namaskar doston, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, आप सभी को पता है कि किडनी कितनी इम्पॉर्टेंट है हमारे शरीर के लिए और ये क्या करती है। तो आज मैं आपको Kidney fit तो life hit इस टॉपिक पे आप सब कुछ किडनी के बारे में जानेंगे कि किडनी को कैसे हम हेल्दी रख सकते हैं, क्या-क्या हमें करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। बहुत ही सिंपल इफ़ेक्टिव टिप्स और कुछ Homeopathic Medicine भी बताऊंगा अलग-अलग किडनी डिसीज़ेस की, और एक प्रिवेंटिव Homeopathic Medicine भी बताऊंगा। यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। तो चलिए ये इम्पोर्टेंट वीडियो चालू करते हैं, Kidney fit तो life hit. मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले हर दिन की तरह मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, हमारे शरीर में हर इम्पॉर्टेंट ऑर्गन एक ही होता है, चाहे वो लीवर हो, स्टमक हो, हार्ट हो, एक ही होता है, लेकिन किडनी दो होती हैं। क्यों दो होती हैं? क्योंकि ये सबसे इम्पॉर्टेंट है और भगवान ने इसीलिए बोला कि नहीं, हम आपको दो किडनी देते हैं, इतनी इम्पॉर्टेंट है, एक से काम नहीं चल पाएगा। दोस्तों, किडनी जो है वो उसका फंक्शन बहुत ही, मान लीजिए अगर, अ, हार्ट का जितना इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है या ब्रेन का जितना इम्पोर्टेंट फंक्शन होता है, उतना ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट फंक्शन किडनी का होता है। हम लोग ये समझते हैं कि सिर्फ ये वेस्ट प्रोडक्ट को या टॉक्सिन को हमारे शरीर से निकालती है, लेकिन ऐसा नहीं है। किडनी के तीन प्रमुख फंक्शन हैं। पहला, ये हमारे शरीर से टॉक्सिक को निकालती है, जैसे कि hydrogen, ammonia, potassium, uric acid, ये सब और यूरिया, ये सब जो है निकालती है हमारे शरीर से। अब इसका एब्जॉर्प्शन का भी फंक्शन होता है, मेंटेनेंस का भी फंक्शन होता है, ये मेंटेन करके रखती है। क्या इलेक्ट्रोलाइट्स को मेंटेन करती है, उसके साथ ये क्या मेंटेन करती है, हमारे ब्लड फ्लूइड मतलब बॉडी फ्लूइड को ये मेंटेन करके रखती है। अगर आप पानी ज़्यादा पीते हैं तो पेशाब ज़्यादा होती है, अगर पानी की कमी है तो पेशाब होना बंद हो जाती है, बहुत ही कम होती है, बहुत पीली होती है, बहुत कम पेशाब होती है। तो बॉडी फ्लूइड को ये मैनेज करता है। तो ये एब्जॉर्प्शन भी करता है, वाटर का एब्जॉर्प्शन करती है। अगर आपके शरीर में पानी की कमी है तो बहुत ज़्यादा पेशाब नहीं होगी आपको। एमिनो एसिड्स का एब्जॉर्प्शन करती है, शुगर का एब्जॉर्प्शन करती है, शक्कर की कमी है तो शक्कर ज़्यादा नहीं निकलेगी, और बाइकार्बोनेट्स का एब्जॉर्प्शन करती है। तो एब्जॉर्प्शन हो गया और साथ ही साथ निकालने का एक्सक्रीशन हो गया, ये दो फंक्शन हो गया, जिसके कारण आपके शरीर का बॉडी फ्लूइड मैनेज होता है, जिसके कारण आपके शरीर का जो है वो इलेक्ट्रोलाइट्स मैनेज होता है। तीसरा जो फंक्शन है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हार्मोन को भी रेगुलेट करती है, रेनिन और इलेक्ट्रोप्रोटीन। तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट ऑर्गन है और दो दो हैं <laughs> लेकिन फिर भी किडनी फेल्यूर के केसेस बढ़ते ही जा रहे हैं। लगभग हर सौ में से चार लोगों को ये प्रॉब्लम हो रही है किडनी फेल्यूर की। उनकी किडनी ख़राब हो जाती है और फिर यूरिया, क्रिएटिनिन और बाकी सब छन्ना जो है वो बंद हो जाता है, एक्सक्रीशन कम हो जाता है, बॉडी में यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, क्रिएटिनिन की मात्रा बढ़ जाती है, यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाती है और फिर उससे जो होता है वो और प्रॉब्लम बढ़ती रहती है। तो किडनी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, दो हैं लेकिन फिर भी किडनी की डिसीज़ेस बहुत ज़्यादा होती हैं। तो हमें किडनी को हमेशा अपनी किडनी को हेल्दी रखना चाहिए। कैसे हम हेल्दी रख सकते हैं? तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है किडनी को बचाने का, आपकी किडनी को आपको हेल्दी रखने का, कोई भी मेडिसिन को बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं लेना चाहिए, खासकर एलोपैथिक मेडिसिन्स को, खासकर पेन किलर जो होती हैं या किसी तरह की एंटीबायोटिक अगर आप खाते हैं तो बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आपको नहीं खाना चाहिए। और जितना डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया है, जितने दिन तक प्रिस्क्राइब किया है, उतनी ही आपको वो मेडिसिन लेनी चाहिए। अगर कभी-कभी बहुत ज़्यादा ऐसा होता है, कई बार मैंने पेशेंट्स देखे हैं हमारे घर, हमारे सोसाइटी आसपास हमने ऐसे बहुत पेशेंट्स देखे हैं, ऐसे बहुत लोग देखे हैं जिनको माइग्रेन की समस्या होती है। ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ बता रहा हूँ, आप हो सकता है कि आपके साथ भी हो तो घबराइएगा नहीं, टेंशन मत लीजिएगा। माइग्रेन की समस्या होती है या हाथ पैर में दर्द होता है या कमर में दर्द होता है और आप पैरासीटामोल घर पे रखते हैं, वो किसी भी नाम से आ सकता है, कोई भी नाम आपको अच्छा लग सकता है उसका, और किसी तरह का पेन किलर आप घर पे रखते हैं तो आप किसी तरह का पेन किलर या पैरासीटामोल घर पे रखते हैं और आपको जब भी ये प्रॉब्लम होती है एक गोली खा लेते हैं। ऐसा आप देखिए कि आप महीने में कितनी गोली खा रहे हैं। अगर आप सप्ताह में दो से तीन गोली खा रहे हैं तो फिर आपके लिए दिक्कत की बात है, या महीने में चार पाँच गोली भी खा रहे हैं तो भी आपके किडनी के लिए दिक्कत की बात है और आप ये जानते हैं, तो क्यों आप अननेसेसरी मेडिसिन खा रहे हैं? आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, आपको स्ट्रेस नहीं लेनी चाहिए, हेडेक अगर हो रहा है तो, और खुश रहना चाहिए, योगा करना चाहिए, कोई भी Homeopathic Medicine ले लीजिए, उसके कोई ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं, डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करा लीजिए। माइग्रेन को ठीक करिए, जो आपकी पेन की समस्या है उसे ठीक करिए, डॉक्टर को दिखाइए और उसे ठीक करिए। और बार-बार मेडिसिन, सिर्फ दर्द की दवा खाने से ना आपका दर्द ठीक होगा, वो थोड़ी देर के लिए है और किडनी ख़राब हो जाएगी। तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, आपको अगर अपनी किडनी ठीक रखनी है तो क्या करना है, अननेसेसरी मेडिकेशन विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं लेना है। अब दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ कि अगर आपकी किडनी ख़राब हो रही है और आपको पता है कि थोड़ा सा किडनी कमज़ोर है या आपके परिवार में कभी-कभी क्या होता है जेनेटिक हिस्ट्री होती है, आपके मम्मी पापा को अगर ये समस्या है तो आपको ध्यान रखने की और ज़्यादा ज़रूरत है। तो फिर तो आप अननेसेसरी मेडिसिन, फिर तो आप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के और अच्छे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बिना कोई भी मेडिसिन मत खाइए और डॉक्टर को बताइए भी दीजिए कि भैया मेरे मम्मी पापा को किडनी की प्रॉब्लम है और मुझे भी लगता है कि हो सकती है, तो फिर आप उस हिसाब से मेडिकेशन लीजिए। पहला तो चीज़ ये, और दूसरी चीज़ ये कि आपको अगर prevention करना है तो अल्कोहल या पैकेट फूड जिसमें प्रिजर्वेटिव रहता है या किसी तरह का फूड फूड कलरिंग है या किसी तरह का टेस्ट इन्हेंसर है। आप जब कोई भी पैकेट फूड खाते हैं, कुछ भी हो सकता है, वो कुरकुरे से लेकर कुछ भी हो सकता है, तो वो कोई कुछ भी पैकेट फूड होता है तो आप पीछे देखिए उसमें कितने तरह की जो है वो केमिकल्स डले हुए हैं। किसी तरह का फूड कलरिंग है या प्रिजर्वेटिव है, प्रिजर्वेटिव तो रहता ही रहता है, और किसी तरह का जो है टेस्ट इन्हेंसर है, ये सब चीज़ें अगर हों तो ना खाएं। पैकेट फूड खाएं ही ना, घर का खाना खाएं और बाहर भी खाएं तो बाहर जो है वो पैक जो आता है वो ऐसी चीज़ें कम खाएं, तो आपको आगे चल के किडनी जो है वो आपकी हेल्दी ही रहेगी। खाना सब कुछ खाएं, पानी जो है, पानी आप जो है वो साफ़ पिएं और उसका टीडीएस जो है वो ठीक होना चाहिए। बहुत ज़्यादा टीडीएस वाला पानी मत पीजिए, जितना रिकमेंडेड है मतलब 150 से लेकर जो है आप 100 150 इतना टीडीएस का पानी पिएंगे तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। पानी साफ़ होना चाहिए, पानी में ध्यान दें कि आर्सेनिक वगैरह जो है हैवी मेटल्स पानी में ना हो तो बेहतर रहेगा। और ऐसा पानी बिल्कुल ना पिएं जैसे बोरिंग का पानी हो और उसको आपने आरओ वगैरह से यूज़ मतलब सही नहीं किया है और डायरेक्टली बहुत हैवी वाटर आप पी रहे हैं तो वो भी आपके किडनी के लिए ख़राब हो सकता है, वो भी आपकी किडनी को डैमेज कर सकता है। तो लंबे समय तक अगर आप हैवी वाटर पिएंगे तो आपको स्टोन होने के चांसेस हैं, और अगर स्टोन होगा और उसे आप ट्रीट नहीं किए हैं, ये भी एक मैं बता रहा हूँ कि कैसे किडनी को prevention करना चाहिए। अगर किसी को स्टोन है, मान लीजिए आपको स्टोन हो गया, किडनी स्टोन हो गया, तो उसे जल्दी से जल्दी ठीक करें। Homeopathic Medicine लीजिए, एक महीने दो महीने में ठीक हो जाता है, ठीक नहीं तो ऑपरेशन की तरफ जाइए। मतलब जल्दी जल्दी किडनी स्टोन आपको बहुत लंबा नहीं खींचना है। वैसे भी अगर आपको पता चल गया है, एक बार दर्द होगा पता चल जाएगा, सोनोग्राफी कराइए, और उसके बाद तुरंत मेडिकेशन चालू करिए अच्छे डॉक्टर से, और उसके बाद जल्दी से जल्दी किडनी स्टोन निकल जाए। मोस्टली किडनी स्टोन एक महीने में निकल जाता है। अगर बहुत बड़ा किडनी स्टोन है तो ऑपरेट करवा लीजिए। बहुत ज़्यादा सोचिए मत उस चीज़ के बारे में कि और ऑपरेशन से क्या होगा। अगर बहुत दिनों तक किडनी स्टोन है तो वो भी किडनी को डैमेज करता है। किसी तरह का किडनी इन्फेक्शन है आपको, उसको भी जल्दी से जल्दी ठीक करने की कोशिश करिए। जल्दी ठीक हो जाए तो बेहतर रहेगा। जितना आप लंबा खींचेंगे उतनी आपकी किडनी जो है ख़राब होने के चांसेस बढ़ेंगे। तो किसी तरह का किडनी इन्फेक्शन, किडनी स्टोन ना होने दें। अगर हो रहा है तो जल्दी ठीक करें, बस इतना ही आपको करना है। और योगा ज़रूर करिए। योगा करने से भी किडनी हेल्दी होती है और टहलने से भी किडनी हेल्दी रहती है। तो ये सब चीज़ें आपको ज़रूर करना चाहिए। अब एक या दो Homeopathic Medicine, तो सबसे पहले अगर किडनी स्टोन है तो बर्बेरिस वल्गेरिस होम्योपैथी है सबसे इफेक्टिव मेडिसिन है, जल्दी यूज़ करना चाहिए। Berberis vulgaris mother tincture kidney stone को हटाती है, इन्फेक्शन को कम करती है, बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है। तो किडनी स्टोन हो तो तुरंत ही मेडिकेशन चालू करें और तुरंत जितने जल्दी हो सके उतने जल्दी किडनी स्टोन को पूरी तरीके से ख़त्म करें, ठीक करें। और एक जो इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, अगर आपका यूरिया जो है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, जो अपर लिमिट है उतना तक जा रहा है या उससे हल्का बढ़ा हुआ है, क्रिएटिनिन जो है 1.3 थोड़ा सा बढ़ा हुआ दिख रहा है और आपके घर पे जो है वो हिस्ट्री है किडनी Disease की, तो आप एमोनियम कार्ब नाम की मेडिसिन का उपयोग करें। एमोनियम कार्ब 200 CH potency में दो बूंद सुबह सुबह हर सप्ताह एक बार लीजिए बस। और नक्स वोमिका, नक्स वोमिका के बारे में आप सभी जानते हैं, नक्स वोमिका 200 दो बूंद सुबह सुबह सप्ताह में दो बार लीजिए। ये मेडिसिन चलने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। इससे थोड़ा सा prevention होगा। नक्स वोमिका एक्चुअली में जो है वो पेट के लिए भी अच्छी होती है, टॉक्सिक जो आपके शरीर में होता है उसे भी थोड़ा निकालने में मदद करती है और आपके शरीर को बैलेंस करके रखती है, तो इसलिए नक्स वोमिका अच्छी है। और एमोनियम कार्ब थोड़ा सा किडनी डिसीजेस से बचाती है। हालांकि एल सीरम जैसी मेडिसिन भी यूज़ कर सकते हैं आप, लेकिन फिर अगर समस्या होने लगे तब ऐसी मेडिसिन यूज़ करिए। इस पर मेरा वीडियो भी है, ज़रूर आप देखिएगा। तो आ, कैसा लगा आपको ये वीडियो दोस्तों? आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। इसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, thank you so much, bye.